बारिश के दिनों में खिचड़ी खाने का मन सभी को करता है। तो आज चलिए बना लेते हैं फटाफट से एक सिंपल सा खिचड़ी, जहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ता और आसानी से बन जाता है हम लोग का खिचड़ी। तो इसके लिए हम कुछ तैयारियाँ कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर ले लिया एक हांडी, इसी में बनाएँगे और इसी में डाल देता है तेल। सरसों का तेल ही मैंने डाला है, आप चाहे तो वाइट ऑयल भी डाल सकते हैं। तेल जैसे गर्म हो जाता है, इसमें डाल देंगे काजू और काजू को ना हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल सकते हैं, चाहे नहीं। तो चा काजू को मैंने अच्छी तरह से देखिए, मैं अच्छी तरह से भून ले रही हूँ। काजू भून चुका है तो इसमें डाल देते हैं कुछ खड़े मसाले, जैसे कि तेज़ पत्ता, पाँच फोरन, सादा ज़ीरा और साथ ही साथ दो दालचीनी। तो इनको भी थोड़ा सा भून लेते हैं। अभी डालते हैं यहाँ पर अदरक। अदरक मैंने करीबन तीन से चार टीस्पून दिया हुआ है, कद्दूकस किया हुआ। सभी चीज़ों को अच्छी तरह से चलाते हुए कर लेते हैं मिक्स और थोड़ा सा भून भी लेते हैं। जैसे ये सारे मसाले एक साथ भुन जाता है, यहाँ पर ऐड कर देंगे दाल। दाल मैंने आज मूंग का दाल लिया हुआ है, जो मैंने अच्छी तरह से धो के रखा है, तो यही दाल यहाँ पर ऐड कर देंगे। और अभी इस दाल को इस मसाले के साथ अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। दाल को अच्छी तरह से भून भी लेना है ताकि ये दाल जो है ना, जैसे भूनेगा उसका टेस्ट आने लगेगा। तभी यहाँ पर डालते कुछ सूखे मसाले। मैंने यहाँ पर डाला है थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ ही साथ डाला है थोड़ा सा भुना हुआ ज़ीरा पाउडर। और ये सारे मसाले के साथ इस दाल को भी थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। अभी जैसे दाल हम लोग का भुन जाता है, इसमें डाल देंगे पानी। हाँ, पानी गर्म पानी दीजिएगा, उससे क्या होगा ना, बहुत जल्दी बॉयल आ जाएगा इसमें। पानी को डालने के बाद दाल के साथ अच्छी तरह से फिर से इसको दोबारा मिक्स करके अच्छी तरह से मिला लेंगे। और इसके साथ ही हम लोग यहाँ पर ऐड कर देंगे चावल। चावल मैंने अच्छी तरह से पहले से धो के साफ़ करके इसको सुखा के रखा हुआ है, तो वही चावल मैंने यहाँ पर डाल दिए। अभी चावल को भी और इस दाल के साथ अच्छी तरह से मिक्स करके मिला देते हैं। मिलाने के बाद इसमें अभी यहाँ पर डालना है हम लोग का नमक। नमक मैंने डाल दिया स्वाद अनुसार, उस नमक को भी मिला देते हैं। और अभी इसमें लाना है बॉयल। हाँ, अच्छी तरह से बॉयल करना है ताकि ये दाल और चावल दोनों अच्छी तरह से गल जाए। देख पा रहे धीरे धीरे बॉयल हम लोग का आ चुका है। जैसे जैसे ये बॉयल होता जाएगा ना, वो चावल और दाल दोनों ही पक जाएगा। चलिए अभी यहाँ पर ऐड कर देते हैं किशमिश। किशमिश आपका चॉइस है, लेकिन डालने से काफ़ी अच्छा लगता है, ट्राई करके दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर कुछ किशमिश यहाँ पर ऐड कर दिए। अब किशमिश भी अभी डालेंगे तो वो भी अच्छी तरह से एकदम बॉयल हो जाएगा और फूल जाएगा इस पानी के अंदर। तो जैसे जैसे ये बॉयल हो रहा है, अभी इसको हम ढक्कन लगा देते हैं ताकि ये अच्छी तरह से गल जाए। अब इसको ढक्कन लगा के कुक करना है सात से आठ मिनट तक। सात से आठ मिनट बाद इसको दोबारा खोलेंगे, क्योंकि नीचे जो है ना खिचड़ी बैठ सकता है, अगर नीचे बैठ गया तो वो जल जाएगा। तो इसको फिर से थोड़ा सा चला देंगे और फिर फिर से इसको दोबारा कवर कर देंगे। और इसी बीच आपको चेक कर लेना है, अगर पानी कम होता है तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर दीजिएगा और फिर से इसको कवर करके हम लोग को कुक कर लेना है। अभी देखिए फिर से मैंने इसको खोला, बहुत अच्छी तरह से उबाल आ चुका है। अभी चेक कर लेना है हम लोग का चावल और दाल कितना गला है।
उसके ऊपर ही डिपेंड करेगा हम लोग कितना और पकाएंगे। अभी हम लोग का दाल और चावल दोनों ही अच्छी तरह से गल चुका है और थोड़ा सा रहेगा तो ये थोड़ा सा जम जाएगा। जैसे अभी ये पतला दिख रहा है ना, जैसे ये ठंडा हो जाएगा इतना पतला दिखेगा नहीं। तो चलिए चावल दाल तो हम लोगों का गल चुका है। तो अभी यहाँ पर डालते हैं कुछ गरम मसाला। तो मैंने यहाँ पर गरम मसाला का पाउडर नहीं डाला है, छोटी इलायची को दरदरा सा कूट के मैंने यहाँ पर डाल दिया। उसका फ्लेवर, सिंपल सा फ्लेवर ना बहुत बढ़िया टेस्ट देता है। चलिए मसाले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं यहाँ पर। अभी यहाँ पर ऐड करते हैं लाल मिर्च का पाउडर। अगर आपको लाल मिर्च का पाउडर नहीं खाना है तो कच्ची मिर्च मतलब हरी मिर्चें बीच में से चीरा लगा के यहाँ पर डाल सकते हैं। और मैं यहाँ पर ज़्यादा मिर्च आज नहीं दूँगी, थोड़ा सा मिर्च दिया है, इससे कलर भी बहुत अच्छा आता है। अगर आप चाहते कि कलर अच्छा हो तो ना कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं आप लोग। नमक थोड़ा चेक कर लीजिएगा, नमक कम है तो डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक। तो खिचड़ी हम लोग का ऑलमोस्ट कंप्लीट है। तो खिचड़ी को उतारने से पहले एकदम अंत में हम लोग डालेंगे यहाँ पर देसी घी। घी अपने हिसाब से डालिए, जितना आपको कम ज़्यादा डाल सकते हैं। ज़्यादा डालेंगे तो और भी ज़्यादा टेस्ट होगा, तो ये डिपेंड करता है अपने ऊपर। तो मैंने यहाँ पर डाला है एक स्पून, वन टीस्पून ऑफ घी और इस घी को अच्छी तरह से चारों तरफ मिला देते हैं। बस अभी तो और कुछ करना नहीं है। हम लोग का खिचड़ी एकदम गर्मा गर्म रेडी टू सर्व है। तो आज का खिचड़ी का रेसिपी आप लोग को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा करके शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और नए फ्रेंड्स जो मेरे चैनल में आज पहली बार देख रहे हैं, प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब, ताकि जब भी मैं कोई रेसिपी बनाऊँ आपके पास सबसे पहले पहुँचे। चलिए फ़िलहाल तो मैं इसे गर्मा गर्म एंजॉय करती हूँ एक आलू का भाजी आलू का दम से। आप भी बताइएगा आपने ऐसे खिचड़ी किस से साथ, मतलब कौन से सब्जी के साथ या तो भाजी या तो पापड़ के साथ खाना पसंद करते हैं। तो चलिए आज के लिए इतना है, फिर मिलते हैं नया सिंपल सा रेसिपी लेके। Till then bye bye and take care.